हेलो एवरीवन, मैं हूँ सेली, वेलकम करती हूँ Raahi Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ bachi hui roti से स्नैक्स, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना बहुत ही आसान है। नाश्ते या फिर खाने में जब भी हम roti बनाते हैं तो कुछ ना कुछ रोटियां हमें बच जाती है। कभी एक दो बचती हैं तो कभी दो चार बच जाती हैं, कभी ढेर सारे भी बच जाते हैं। और बची हुई roti को इस्तेमाल करने के लिए कोई तैयार नहीं होते खाने के लिए जल्दी। बड़े हो या छोटे, कोई भी बची roti का नाश्ता करना पसंद नहीं करते हैं और सब ताज़ी roti पे टूट पड़ते हैं। लेकिन बनाने के वक्त कुछ ना कुछ roti ज़्यादा हो ही जाती है। फिर क्या होता है कि बची हुई रोटियां जो होती हैं हम लोगों को ही लास्ट में खाना पड़ता है, क्योंकि हम लोग जो है खाना फेंकना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए हम लोगों को ही खाना पड़ता है। तो इसीलिए आज मैं एक नई रेसिपी लाई हूँ, bachi hui roti के स्नैक्स। बहुत ही कुरकुरे, बहुत ही मज़े के टेस्टी क्रिस्पी बन करके तैयार हुए हैं। तो फिर बिना देर किए हुए चलें बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं ये भी बता दूं, अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर अब चलें शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे तीन roti ले ली हूँ, जो कि मेरी ये रात वाली roti है। रात में जो खाने के लिए बनाई थी तो ये मेरी तीन roti बच गई थी। तो आप चाहें तो नाश्ते की भी बची roti ले सकते हैं, सिर्फ roti अच्छी होनी चाहिए, रात की हो या फिर नाश्ते की। एक एक roti को इस तरीके से गोल रोल में मोड़ लेना है और इस तरीके से सीजर या फिर चाकू की मदद से इसे इस तरीके से पतले पतले लंबे लंबे लच्छे में काट लेना है। आप इसे चाकू से भी काट सकते हैं या इजली कट जाते हैं। वैसे तो bachi hui roti के बहुत सारे आइटम्स बनते हैं, लेकिन ये क्रिस्पी आइटम्स हमें बहुत ही ज़्यादा पसंद है और मैं इसे ज़्यादातर बनाती रहती हूँ, तो इसीलिए मैं आज आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। तो अब आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं सारे roti को लच्छे में काट ली हूँ। तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताती चलूँगी। तो मैंने यहाँ पे हाफ टेबल स्पून के करीब लाल मिर्ची पाउडर ले ली हूँ। ये नॉर्मल लाल मिर्ची पाउडर है, आप अपने तीखेपन के हिसाब से इसको ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और थोड़ा मैं नमक ले ली हूँ, जो कि हाफ टेबल स्पून के करीब है। ये टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले लें। तो मैं तो यहाँ पे स्नैक बना रही हूँ, तो भला धनिया पत्ती कैसे भूल सकती हूँ, क्योंकि इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और मैं थोड़ा टू टेबल स्पून के करीब धनिया पत्ती डाल दी हूँ और इसमें हल्का पानी लेंगे, ज़्यादा हमें पानी की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का पानी लेकर के और इस तरीके से चारों तरफ हाथों को घुमाते हुए हल्के छींटे लगा देंगे, ताकि ताकि चारों तरफ पानी इक्वल जाए और ऐसा ना हो कि एक तरफ ज़्यादा पानी पड़ जाए तो गीले जैसे हो जाए या एक तरफ का पूरा बिल्कुल ड्राई रहे। तो इसीलिए हाथों को घुमाते हुए पानी के छींटे लगाना है, हमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। मैं जो दिखाई हूँ बस उतने ही क्वांटिटी के हिसाब से पानी का इस्तेमाल करना है, ताकि roti हल्की गीली हो जाए कि आगे के Ingredients लेंगे तो ये इसमें चिपक सकते हैं आसानी से। तो मैं यहाँ पे आगे का Ingredients में मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर रही हूँ, इसीलिए मैं पानी के छींटे लगाई थी। तो फिर मैं यहाँ पे थ्री टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लोर ले ली हूँ। इससे इसकी बाउंडिंग बहुत अच्छी आती है और ये क्रिस्पी बन करके तैयार होते हैं। अब इस कॉर्नफ्लोर को हम हाथों की मदद से सारे roti में कोटिंग कर देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से कोट हो जाए। अब यह अच्छी तरीके से कोट हो गया है, इसे रखेंगे दूसरी तरफ और आगे का प्रोसेस कर लेंगे। तो अब यह जब तक रेस्ट हो रहा है तो मैं ले ली हूँ आलू। यहाँ पे मैं बॉईल कर करके चार आलू ले ली हूँ। ये मीडियम साइज़ के आलू है और मैं इस तरीके से इसे आलू को मैश कर लेंगे। आलू को मैश करते वक्त ध्यान रखेंगे इसमें कोई भी गुठली आलू में ना हो। अब आलू अच्छी तरह से मैश हो गया है। अब मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के प्याज ली हूँ और इसे इस तरीके से बारीक चॉप कर लेंगे। मैंने यहाँ पे एक ही प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा करनी है तो एक आप और भी ले सकते हैं। अब यह प्याज भी चॉप हो गई है। अब मैं यहाँ पर तीन हरी मिर्ची ले रही हूँ। ये हरी मिर्ची थोड़ी तीखी वाली है तो मैं यहाँ पे तीन ही हरी मिर्ची का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे वॉश करके इसके डंडे को हटा दी हूँ और इस तरीके से इसे भी मैं बारीक चॉप कर ली हूँ। और अब मैं यहाँ पे एक मुट्ठी धनिया पत्ती चॉप कर ली हूँ। अब मैश किए हुए आलू में वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून चाट मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ली हूँ जो कि हाफ टेबल स्पून है। और चॉप किए हुए हरी मिर्ची उसे डाल देंगे, चॉप किए हुए प्याज उसे डाल देंगे और चॉप किया हुआ धनिया पत्ती उसे भी डाल देंगे। अगर इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा मसाला इस्तेमाल करना है तो वो कर सकते हैं, जैसे काली मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर। मैं इसमें ना काली मिर्च पाउडर डाली हूँ और ना ही गरम मसाला पाउडर डाली हूँ, लेकिन फिर भी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा बन करके तैयार होता है। इसलिए मैं बोली हूँ कि ताकि बहुत सारे आदमी को पसंद होते हैं गरम मसाले के फ्लेवर। और इस तरीके से सारे Ingredients को मिक्स कर लेंगे और हाथों की मदद से इस तरीके से छोटे-छोटे लंबाई वाला शेप दे देंगे। वैसे आप गोल वाला भी दे सकते हैं तो आप गोल से भी दे सकते हैं, लेकिन मैं इसे लंबाई में ही शेप दे रही हूँ। तो इस तरीके से सारे को बना लूँगी। तो मैं यहाँ पे सारे आलू के वो मैश किए हुए जो मिश्रण थे उस सबको मैं बना ली हूँ यहाँ पर। अब इसे रखेंगे दूसरी तरफ और अब आगे का प्रोसेस करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक बाउल ले ली हूँ और उसमें नॉर्मल गेहूँ के आटे जो होते हैं वो ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं थ्री टेबल स्पून के करीब गेहूँ के आटे ले ली हूँ, ये नॉर्मल वाले हैं। और इसमें थोड़ी सी नमक डाल देंगे और मैं अजवाइन ले ली हूँ, थोड़ा ही अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसे मिक्स करेंगे। इसे अच्छे तरीके से बीट करेंगे ताकि इसमें कोई गुठली वगैरह ना हो। मुझे इसकी कंसिस्टेंसी बराबर से परफेक्ट रखनी है, हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना और ना ही ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो अब यह रेडी हो गया है। अब फिर अब आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे वो जो roti के कटे हुए टुकड़े थे उसे ले लेंगे और वो आलू से बनाए हुए जो वो थे वो ले लेंगे और ये एक लेंगे और इस तरीके से आटे वाले इसमें डिप करेंगे और इस तरीके से बचे हुए roti को इस तरीके से इसका कोटिंग डाल देंगे। हल्का हाथों से प्रेस करते हुए इसे दबा देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से इसमें चिपक जाए। और पहले स्टेप को फॉलो करते हुए इसे भी दोबारा इसी तरीके से बनाएंगे। पहले आटे में के लिक्विड में डिप करेंगे, फिर उसके बाद कटे हुए roti में डाल करके इस तरीके से प्रेस करके हल्का चिपका देंगे, ये इजली चिपक जाएंगे। तो अब मैंने सारे को एक एक कर करके पहले लिक्विड में डिप करके के और फिर ऊपर से roti का कोटिंग करके इस तरीके से मैं बना ली हूँ। अब यहाँ पे सारे हमारे स्नैक रेडी हो गए हैं, तो फिर बिना देर के हुए चले फिर बनाना शुरू करते हैं। तो गैस का फ्लेम ऑन करें और कढ़ाई डाल दें। कढ़ाई को अच्छी तरीके से गर्म होने दें और जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए उसमें ऑयल डाल दें। मैं इसमें रिफाइन ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जिसमें आपको पसंद हो फ्राई करना। अब यह ऑयल गर्म हो गया है, इसमें एक एक करके स्नैक को डाल देंगे। इस वक्त गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे क्योंकि ये roti से बन रहा है तो थोड़ा जल्दी ही ये ब्राउन होने लगेगा और हमें अंदर के आलू को भी फ्राई करना है अच्छी तरह से, तो इसलिए हमें इसे मीडियम ही फ्लेम पे इसे फ्राई करना है। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है। और जैसे ही एक तरफ का फ्राई हो जाए तो उसे दूसरी तरफ पलट देंगे। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन एकदम बिल्कुल क्रिस्पी ना हो जाए। तो मैं उसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे अपने हिसाब से एडजस्ट करते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। अब देखें ये गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसका बहुत ही प्यारा कलर आया है, अब बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो इस तरीके से ऑयल से अब निकाल लेंगे और इसे टिश्यू पेपर पे डाल देंगे ताकि ये इसके एक्स्ट्रा ऑयल जो हो वो टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर ले। वैसे इस स्नैक को फ्राई करने में हमें ज़्यादा ऑयल नहीं लगते हैं। पहले स्टेप को फॉलो करते हुए दूसरी बार भी डाल देंगे और अलट पलट कर इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये स्नैक बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़े का लगता है। तो एक बार इस तरीके से आप भी ज़रूर ट्राई करके देखें। मेरे स्टेप को फॉलो करते हुए आप इसे बनाएंगे तो उम्मीद है कि आपका भी बहुत ही अच्छा टेस्टी स्नैक बन करके तैयार होगा। वैसे तो रोटियां खाना कोई पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इस तरीके से जब भी बनाते हैं तो हर कोई बड़े ही शौक से खाते हैं। इस स्नैक को आप हरी चटनी हो या लाल चटनी किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। ये शाम की चाय के भी साथ ले सकते हैं और सवेर के नाश्ते के भी वक्त इस स्नैक को आप ले सकते हैं। एक बार इस तरीके से आप अगर बना लेंगे तो यकीन माने आप रोज़ roti बचाना शुरू कर देंगे और सब छीन छीन करके ही इसे खाना शुरू कर देंगे। मैं इस स्नैक को हरी चटनी के साथ सर्व की हूँ, आपको जो पसंद हो वो ले लें। यह रेसिपी बनाते वक्त हमें भी बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, तो आप भी बनाएं, सबको खिलाएं। अपना ख्याल रखें। Bye bye.